Hello everyone, how are you? This is lecture number 18। 18 लेक्चर के अंदर आज हम सेक्शन डिस्कस करेंगे 45। 45 बात करता है penalty for contumacy. Penalty for contumacy, word contumacy है क्या? वर्ड कंट्यूमेसी जो हमारा है उसका मतलब है कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट। ठीक है, कब की जाती है? फॉर एग्जांपल इसकी डेफिनेशन आप देख लें, रिफ्यू-, wilful refusal to appear before a court. ठीक है, जानबूझकर कोर्ट में अपीयर ना होना, या फिर, अ, refusal, wilful refusal to comply with a court order, मतलब जानबूझकर किसी कोर्ट के आर्डर को ना मानना। ठीक है, नतीजे में ये क्या बन जाता है? कंट्यूमेसी। कंट्यूमेसी मतलब ये एक्ट करने से जो है वो नतीजे में कंटेम्प्ट हो जाती है कोर्ट की। तो आइए इसकी देख लेते हैं हम पेनल्टी फॉर कंट्यूमेसी, मतलब कोर्ट की अगर कंटेम्प्ट की जाए Guardian Ward Act की, ठीक है, तो फिर उसकी क-, हमारे पास पेनल्टी क्या होगी। ठीक है, in the following cases namely, ठीक है, हमारे पास फॉलोइंग केसेस नेमली ए में क्या कहा गया है, ठीक है, ए सबसेक्शन 1 देख रहे हैं हम, सबसेक्शन 1 में कह रहा है कि फॉलोइंग केसेस में, फॉलोइंग केसेस, ठीक है, ए सबसेक्शन ए का सब क्लास ए, ये बात क्या करता है, if a person having the custody of a minor fails to produce him और cause him to be produced in compliance with direction under section 12 subsection 1, मतलब किसी भी शख्स ने कोई माइनर को पेश करने से हमारे पास या तो फिर वो फेल हो जाता है या फिर रिफ्यूज़ करता है बच्चे की कस्टडी को कोर्ट में पेश करने से, जिसको हमारे पास आर्डर, हमारे पास सेक्शन 12 सबसेक्शन 1 के तहत जो उसको डायरेक्शन दी गई थी कि आप बच्चे को कोर्ट में पेश करें, ठीक है, और वो पेश नहीं कर पाता, मतलब वो आर्डर की कंप्लायंस नहीं कर पाता, ठीक है, या फिर to do his utmost to compel the minor to return to the custody of his guardian in obedience to an order under section 25 subsection 1, या फिर कोई ऐसे शख्स को, ठीक है, ऐसे शख्स को कहा गया है कि आप जो है अपनी मुकम्मल कोशिश करें, मतलब अटमोस्ट करें आप। वर्ड अटमोस्ट का क्या मतलब है? द ग्रेटेस्ट पॉसिबल डिग्री, मतलब अपनी हद से ज़्यादा अपनी जो है वो आप कोशिश करें, अटमोस्ट। ये किस सूरत में होगा? जब सेक्शन 25 सबसेक्शन 1 के तहत कोर्ट आर्डर करती है कि किसी भी शख्स के पास अगर माइनर चला गया है, फॉर एग्जांपल कोई माइनर जो है एक्स माइनर है, ठीक है, ये किसकी कस्टडी में था, इस ये गा-, वाई जो है इसका Guardian है, मगर एक्स जो है वो चला गया है हमारे पास जेड के पास, किसके पास? जेड के पास। तो फिर कोर्ट कहती है सेक्शन 25 सबसेक्शन 1 के तहत कि आप इस माइनर को, इस वार्ड को इसके Guardian के हवाले करें, किसको रिटर्न करें। आ रही बात समझ में? Sub section one twenty five sub section one के तहत है कि आप उस माइनर को रिटर्न करें, ठीक है, उसकी कस्टडी उस माइनर की उस Guardian को, किसको, कस्टडी ऑफ his Guardian. तो फिर जो Guardian है उसका उसके हवाले करें, और अगर वो नहीं मानता है, जेड नहीं मानता, ठीक है, यहाँ पर भी कोई शख्स अगर आर्डर को रिफ्यूज़ करता है उन सूरत में ये कोर्ट की कंटेम्प्ट हो जाएगी। सब सेक्शन हमारे पास सब क्लास बी क्या बात करता है, सब क्लास बी बात करता है if a Guardian appointed declared by the court fails to deliver to the court, ठीक है, जब कोई भी Guardian अपॉइंट हुआ हो या फिर कोर्ट ने जो डिक्लेयर किया है उसको, वो फेल हो जाता है इस बात में कि कोर्ट को उसको उसकी हमारे पास क्या करने, डिलीवरी करने के लिए फेल हो जाता है, नाकाम रहता है बच्चे को कोर्ट में पेश करने के within the time allowed by or un under sub sub clause B of section twenty हमारे पास thirty four, thirty section thirty four जो था ना, उसकी जो क्लास थी हमारे पास बी क्लास, ठीक है, उसके तहत अगर कोर्ट ने कहा है कि आप विद इन टाइम जो है ना आप इस बच्चे को कोर्ट में पेश करें, ठीक है, क्या अंडर सब सेक्शन ट्वेंटी हमारे पास थर्टी फोर सब सेक्शन बी के तहत क्या मांगा गया है, आप देख थोड़ी सी इसको हम पीछे चले जाते हैं, सेक्शन ट्वेंटी फोर हमारे पास thirty four, thirty four sub section B क्या बात करता है, if the court required by the court deliver to court within six months from the date of the appointment or declaration by the court within such other time as the court statement. मतलब जब कोर्ट ने मांगी थी कोई स्टेटमेंट अंडर सेक्शन थर्टी फोर सब हमारा क्या सब क्लास बी के तहत कि जो स्टेटमेंट आप जमा करें कोर्ट के अंदर, ठीक है, जो भी टाइम स्पेसिफिक बताया गया है या फिर छः महीने के अंदर, और ये नहीं पेश करता, मतलब फेल हो जाता उसमें, ठीक है, A statement required under that clause are to exhibit accounts in compliance with a requisition under clause C, ठीक है, या फिर of that section are to pay into the court the balance due from him on those accounts in compliance with a requisition under clause D of that section. मतलब इसने हमारे पास कंप्लायंस नहीं की हो सेक्शन थर्टी फोर बी, थर्टी फोर सी और थर्टी फोर डी की, थर्टी फोर डी की। थर्टी फोर हमारे पास क्या बात करता है, थर्टी फोर सी क्या बात करता है कि जब कोर्ट ने रिक्वायर किया हो कि आप अकाउंट्स हिसाब किताब कोर्ट में पेश करें और उसने हिसाब किताब पेश कोर्ट में ना किया हो, अकाउंट्स ना पेश किया हो, ये स्टेटमेंट थी कि आप बयान पेश करें, उसकी उसने नाफरमानी की, नहीं पेश किया, कोई स्टेटमेंट पेश नहीं की। थर्टी फोर सी के तहत उससे अकाउंट्स मांगा गया था कि आप अकाउंट्स एग्जिबिट करें, वो भी उसने नहीं पेश किया। डी के तहत क्या किया था, कोर्ट ने कहा कि जो बैलेंस ड्यू हो रहा है आपकी तरफ, ठीक है, ड्यू ऑन Due from him on those accounts or much thereof as the court directs, कि जो भी पैसे इसके बच रहे हैं, जो भी बैलेंस बच रहा है वो कोर्ट में आप जमा करें, ठीक है। तो फिर उसने जमा ना किया हो, मतलब इसकी हमारे पास डिसोबीडियंस की हो या फिर इसकी की हो या फिर इसकी की हो। सब से सब क्लास बी बात करता है, सब क्लास ए बात कर रहा था जब सेक्शन हमारे पास ट्वेल्व वन या फिर ट्वेंटी फाइव की वायोलेशन की गई हो, और सब क्लास बी कहता है जब सेक्शन थर्टी फोर की बी सी डी की वायोलेशन की गई हो, फिर भी ये कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट माना जाएगा, ठीक है। If a person who has ceased to be a guardian, जब कोई शख्स को रोका गया है कि आप अब Guardian नहीं हैं, ठीक है, or the representative of such a person fails to deliver any property or accounts in compliance with a requisition under section 41 subsection 3, जब किसी भी शख्स को रोका गया हो या फिर उसके किसी रिप्रेजेंट को, अरे बस सी हमारे पास क्लास सी क्या बात करता है, जब कोई भी Guardian उसकी गार्जियनशिप ना रही हो, क्या जब किसी भी Guardian की कोई गार्जियनशिप सीज हो गई हो, ठीक है, मतलब वो Guardian अब ना रहा हो, ठीक है, या फिर उसका रिप्रेजेंट अगर वो उसकी डेथ हो गई है, उसका रिप्रेजेंट हो, उसका जो रिप्रेजेंटेटिव है उसके, उसको कहा गया हो कि आप जो है ना इस आर्डर की कंप्लायंस करें, मतलब 41 जो forty, section 41 sub section 3 के तहत जो आपको आर्डर दिया गया है कि आप क्या करें, अगर आपको इससे हमारे पास डिस्चार्ज किया गया है, आपको क्या किया गया है, आपको डिस्चार्ज किया गया है, इसलिए आप जो है ना अब जो है इस कोर्ट में इसकी सारी जो है प्रॉपर्टी वगैरह जो भी है वो पेश करें। आइए सब सेक्शन 3 देख लेते हैं हम। हमारे पास है सेक्शन 41 सब सेक्शन 3 की बात करता है। When for any cause the power of a guardian ceases, the court may require him or if he is dead or his representative to deliver as it directs any property in his possession or control belonging to the ward, any accounts in his possession or control relating to any past or present property of the ward. मतलब सेक्शन 41 सब सेक्शन 3 के अंदर क्या कहा गया है कि जब सब सेक्शन हमारे पास 41 हमारे पास सेक्शन 41 का सब सेक्शन 1 के तहत किसी को सीज किया गया है कि अब वो Guardian नहीं है, तो फिर इसकी जो भी प्रॉपर्टी है मूवेबल इमूवेबल जो भी इसकी पोजीशन में है या फिर जो भी इसके कंट्रोल में है, तो फिर वो कोर्ट में पेश की जाए। अरे बस, या फिर जो भी इसका अकाउंट्स है, जो भी इसका हिसाब किताब है, ठीक है, मौजूदा प्रॉपर्टी का या फिर इससे पहले जो भी इसके पास प्रॉपर्टी थी उसका जो भी हिसाब किताब है वो कोर्ट में पेश करे। अगर वो अब क्या करता है, अब इस आर्डर की वायोलेशन करता है, इसकी हमारे पास कंप्लायंस नहीं कर पाता, सेक्शन हमारे पास किसकी सेक्शन 41 सब सेक्शन सब क्लास सब सेक्शन 3 की, ठीक है, सब सेक्शन 3 की अगर वो वायोलेशन करता है तो फिर हमारे पास सब क्ला हमारे पास क्लास सी के तहत सेक्शन 45 क्लास सी के तहत उसको जो है ना वो हमारे पास पेनल्टी देनी होगी कंट्यूमेसी की। यहाँ तक बात क्लियर है। आइए अब आगे देख लेते हैं। ये सी हो गए हमारे पास, ए बी और सी तीनों हो गए। अब चलते हैं the person guardian और representative as the case may be shall be liable. मतलब अब पर्सन हो कोई भी Guardian, ठीक है, कोई भी किसी भी Guardian का कोई भी the person Guardian और representative as the case may be, ठीक है, मतलब कोई भी Guardian हो या फिर उसका रिप्रेजेंटेटिव हो, ठीक है, Guardian हो या फिर उसका रिप्रेजेंटेटिव। रिप्रेजेंटेटिव कब होगा? जब इसकी डेथ हो जाए उस वक्त। अगर डेथ नहीं हुई है तो रिप्रेजेंटेटिव की ज़रूरत नहीं है। To fine not exceeding 100 rupees, इसको क्या भरनी पड़ेगी? इसको एक हमारे पास एक सौ रुपये से ज़्यादा पेनल्टी इससे नहीं ली जाएगी, मतलब एक सौ रुपये इससे जुर्माना लिया जाएगा। And in case of recusancy to further fine not exceeding 10 rupees for each day after the first during which the default continues. अगर फिर हमारे पास इसको पेनल्टी का आर्डर किया गया है कि सौ रुपये की आप पेनल्टी दें, अगर फिर भी ये इसकी कंप्लायंस नहीं करता है तो हर एक दिन के दस रुपये इस पर पेनल्टी आयद होंगे। कितने? दस रुपये, सिर्फ और सिर्फ दस रुपये। दस रुपये किस दिन से? जिस दिन से इसने इस आर्डर की कंप्लायंस में जो है कंप्लायंस में करने में फेल हुआ हो, ठीक है, क्या हुआ हो? फेल हुआ हो। आ रही बात समझ, यहाँ तक बात क्लियर है। उसके बाद चलें, हमारे पास रिक्यूजेंसी वर्ड जो है ना उसका मतलब है refusing to submit before authority. यहाँ तक बात क्लियर है। जब वो उसको कहा गया हो कि आप सौ रुपये आपको जुर्माना दे रहे हैं, हम आप पर आयद कर रहे हैं, आप सौ रुपये कोर्ट में जमा करें, मगर वो नाफरमानी करता है, कोर्ट में सौ रुपये जमा नहीं करता है, तो फिर उसकी रिक्यूजेंसी जो उसने की है ना, मतलब उसने जो कोर्ट में पैसे पेश नहीं किए हैं, डिपॉजिट नहीं करवाए, इसलिए अब उसको हर दिन एक दस रुपये की पेनल्टी उस पर लगती रहेगी। आ रही बात समझे? मतलब अगर तीस दिन तक पेश नहीं करेगा तो इसकी पेनल्टी कितनी हो जाएगी? तीन सौ रुपये पेश हो, हो जाएगी। यहाँ तक बात क्लियर है? यहाँ तक बात क्लियर है? And not exceeding five hundred rupees in the aggregate, मतलब पाँच सौ रुपये से वो ज़्यादा नहीं होने चाहिए, सब मिला के पाँच सौ रुपये से ज़्यादा एक्सीड नहीं होने चाहिए, ठीक है।
And to detention in the civil jail until he undertake to produce the minor, ठीक है, या फिर इसको जो है कहाँ हमारे पास इसको जेल भेज दिया जाएगा, कहाँ पर, सिविल जेल भेज दिया जाएगा, सिविल जेल भेज दिया जाएगा जब तक वो अंडरटेकिंग ना दे इस बात के लिए, मतलब वो जो है ना वो कसमनामा कोर्ट में ना पेश कर दे कि अब मैं इस बच्चे को कोर्ट में पेश करूँगा। मतलब फॉर एग्जांपल कोई वाई है, Guardian है वाई, ठीक है, अब उसको जो है ना कोर्ट ने पेनाल्टी दी कि आप अंडरटेकिंग दें, ठीक है, इसने अंडरटेकिंग मतलब कसमनामा दिया, इसने एफिडेविट दिया कि अब मैं इसको नेक्स्ट डेट पर बच्चे को कोर्ट में पेश करूँगा। आ रही बात समझ में? अगर नहीं पेश करता तो फिर इसको सिविल जेल भेजा जाएगा। यहाँ तक बात क्लियर है, ठीक है। To produce the minor or cause him to be produced or to compel his return or to deliver the statement or to exhibit the accounts or pay the balance or to deliver the property or accounts as the case may be। मतलब जो भी आर्डर हो उसकी वो कंप्लायंस करेगा, वो अंडरटेकिंग देगा कि अब मैं जो है मैं लिख कर दे रहा हूँ कि साहब मैं इस पर अप्लाई हम जो है इसकी कंप्लायंस करूँगा इस आर्डर की। मतलब अगर उसको कहा गया है कि बच्चे की कस्टडी कोर्ट में पेश करे तो पेश करेगा, या फिर इसको कहा गया है कि बच्चे को उसके Guardian के पास रिटर्न करे तो फिर वो रिटर्न करेगा अंडरटेकिंग के तहत, ठीक है, उसने कसम उठाया है, ठीक है, कोर्ट में जो है उसने लिख कर दिया है, ठीक है। या फिर उसको कहा गया था कि आप हिसाब किताब पेश करें या फिर स्टेटमेंट बच्चे की प्रॉपर्टी की पेश करें, ठीक है, तो फिर वो पेश करेगा, या फिर जो पैसे रहते थे इसकी तरफ वो पेश करेगा, या फिर कोई भी अकाउंट हो वो अगर पेश करने का कहा गया तो फिर वो हमारे पास अंडरटेकिंग के तहत वो पेश कोर्ट में करेगा। यहाँ तक बात क्लियर है। सबसेक्शन टू, सबसेक्शन टू भी हम देख लेते हैं कि सबसेक्शन टू क्या बात करता है। सबसेक्शन टू, सबसेक्शन टू बात करता है if a guardian who has been released from detention on giving an undertaking under subsection 1, जब किसी भी हमारे पास शख्स को रिलीज़ किया गया हो, जब किसी भी शख्स को सेक्शन 45 सबसेक्शन 1 के तहत, ये हम सेक्शन 45 सबसेक्शन 2 पढ़ रहे हैं, इसके सबसेक्शन हमारे पास 45 सबसेक्शन 1 के तहत अगर किसी भी शख्स को डिटेन किया गया था, ठीक है, मतलब डिटेंशन में रखा गया था, मतलब सिविल जेल में उसको कैद करके रखा गया था, तो फिर if a person who has been released from detention on giving an undertaking under subsection 1, अगर सबसेक्शन 1 के तहत वो अंडरटेकिंग देता है कोर्ट के अंदर, ठीक है, तो फिर इसको डिटेंशन से रिलीज़ किया जाएगा, ठीक है, इसको क्या किया जाएगा, इसको रिलीज़ किया जाएगा ऑन अंडरटेकिंग, उसको रिलीज़ किया गया, किया जाएगा। मतलब इसको रिलीज़, इसको जो रिलीज़ जो किया गया है, ठीक है, इसको जो रिलीज़ किया गया है अंडरटेकिंग लेने के बाद सबसेक्शन 1 के तहत अगर उसने अंडरटेकिंग दी और इसको रिलीज़ कर दिया अंडरटेकिंग के ऊपर, यहाँ तक बात की, fails to carry out the undertaking within the time allowed by the court, मगर फिर भी जो इसने अंडरटेकिंग दी, इसको जेल में भेज दिया, मगर इसने अंडरटेकिंग दी, मगर अंडरटेकिंग को भी इसने नहीं माना, इसने जो खुद जो लिख के दिया कि मैं पेश करूँगा या फिर आर्डर को मानूँगा, फिर भी अगर वो आर्डर नहीं मानता है फिर क्या होगा? The court may cause him to be arrested and recommitted to the civil jail. तो फिर कोर्ट जो है अंडर सब सेक्शन 45 सब सेक्शन 2 के तहत कोर्ट जो है उसको क्या करवाएगी, अरेस्ट करवाएगी। अरेस्ट करवा के हमारे पास क्या करेगी, recommitted to civil jail, recommitted to civil, civil jail. तो फिर उसको सिविल जेल भेज दिया जाएगा। यहाँ तक बात क्लियर है, सिंपल है बहुत। अगर फिर भी समझ में नहीं आती बात तो आप मुझसे पूछ सकते हैं। ठीक है डियर फ्रेंड्स, ये आप नोट कर लें। इसके बाद हम सेक्शन जो है हमारे पास 46 डिस्कस करेंगे। जी डियर्स, आपने नोट कर लिया सेक्शन हमारे पास 45। अब चल रहे हैं 46 पर। 46 बात करता है reports by collector and subordinate courts. मतलब हमारे पास जो रिपोर्ट्स जो भेजेगा कलेक्टर्स और सबऑर्डिनेट्स, उसके बारे में बात करता है। मतलब reports by collector and subordinate courts, मतलब जो निचली जो कोर्ट्स हैं, जो इंफीरियर कोर्ट्स हैं, ठीक है, हायर कोर्ट सुपीरियर कोर्ट से जो भी नीचे कोर्ट्स है, फॉर एग्जांपल हाई कोर्ट है तो हाई कोर्ट के नीचे कौन सी हैं, डिस्ट्रिक्ट कोर्ट्स हैं हमारे पास, सेशन कोर्ट्स हैं, तो फिर उनकी जो भी रिपोर्ट होगी, या फिर अगर सेशन कोर्ट है तो फिर नीचे जो कोर्ट्स हैं हमारे पास सीनियर सिविल जज हैं और मजिस्ट्रेट हैं, उनकी जो रिपोर्ट होगी वो इसकी क्या अहमियत होगी, कलेक्टर्स और उसकी सबऑर्डिनेट कोर्ट की रिपोर्ट्स के बारे में बात करता है। सब सेक्शन 1 बात करता है, सेक्शन 46 सब सेक्शन 1। ये आपको पता है कि सब सेक्शन किसको कहते हैं, क्लास कहते हैं। फॉर एग्जांपल ये सेक्शन हमारे पास 46 है, अगर इसके अंदर एक और आ गया है तो फिर इसको सब सेक्शन कहेंगे। अगर सब सेक्शन 1 के अंदर भी अगर कोई आ जाएगा ए बी सी तो इसको कहेंगे क्लास। क्या कहेंगे, इसको कहेंगे क्लास, इसको क्या कहेंगे, इसको सब सेक्शन। ठीक है, आ रही बात समझिए। इसी तरह ये सब सेक्शन 1 ख़त्म हो गया, इसी तरह सेक्शन 46 अब आ जाएगा ये, तो इसको कहेंगे सब सेक्शन 2। और इसके अंदर भी अगर क्लास आ जाएंगे जैसे कि ए बी सी, तो इसको क्लास कहा जाएगा।
सबसेक्शन 1 क्या बात करता है? सबसेक्शन 1 बात करता है कोर्ट में call upon the collector. Court जो है कलेक्टर को कॉल कर सकती है, कॉल कलेक्टर को बुला सकती है, मतलब जो गवर्नमेंट जो ऑफिशियल जो था ना, जो ऑफिशियल जो हमारे पास Guardian था उसको, or upon any court subordinate to the court, या फिर किसी भी सबऑर्डिनेट कोर्ट से भी कॉल रिपोर्ट कर सकती है हमारे पास सुपीरियर कोर्ट्स, ठीक है। For a report on any matter arising in any proceeding under this act and treat the report as evidence, या फिर जो भी रिपोर्ट उस कोर्ट से मांगी जाएगी, मतलब किसी भी मैटर पर जो भी इस Guardian के मैटर में जो भी कोई भी मैटर अराइज होता है, कोई भी मैटर अराइज होता है तो फिर उनके ऊपर matter arising, arising in proceedings, in proceedings, ठीक है, जो भी प्रोसीडिंग्स के तहत, जो भी इस प्रोसीडिंग्स के अंदर कोई भी मसला अगर पैदा होता है तो फिर उस पर रिपोर्ट मंगवाई जाएगी और जो भी रिपोर्ट जमा करे, करेगा, फिर चाहे वो कलेक्टर रिपोर्ट जमा करे या फिर सबऑर्डिनेट जमा करे। फॉर एग्जांपल यहाँ पर हम देख रहे हैं कि जो रिपोर्ट मंगवाई है वो डिस्ट्रिक्ट कोर्ट ने मंगवाई है। किसने? डिस्ट्रिक्ट कोर्ट ने मंगवाई है। डिस्ट्रिक्ट कोर्ट ने किससे मंगवाई है? इसने, या तो फिर कलेक्टर से, मतलब जो गवर्नमेंट जो इसका ऑफिशियल जो Guardian था उससे, या फिर इसने मंगवाई है डिस्ट्रिक्ट कोर्ट ने जो हमारे पास Guardian जज है। फॉर एग्जांपल हमारे पास, अ, सिविल एंड हमारे पास है civil and judicial magistrate, civil जज है, उससे रिपोर्ट, मतलब ये कोर्ट इससे नीचे है, इसने जो इससे हमारे पास डिस्ट्रिक्ट कोर्ट ने जो रिपोर्ट मंगवाई है कलेक्टर या सिविल जज से, अब जो भी रिपोर्ट देंगे ये दे या फिर जो भी ये रिपोर्ट दे, ये रिपोर्ट इस कोर्ट के लिए एज अ एविडेंस होगी। क्या होगी? उस रिपोर्ट को जो रिपोर्ट पेश करेगा ना, वो रिपोर्ट एज अ एविडेंस अहमियत रखेगी। ठीक है, यहाँ तक बात क्लियर है। Any process under this act and treat the report as evidence, तो फिर मतलब जो भी रिपोर्ट पेश की जाएगी, कलेक्टर पेश करे या फिर नीचे सतह की जो कोर्ट है, निचली जो कोर्ट्स हैं, ठीक है, इन्फेरियर या सबऑर्डिनेट जो कोर्ट्स है, वो भी जो भी रिपोर्ट कोर्ट को, हायर कोर्ट को पेश करेगी। जैसा कि अगर हाई कोर्ट बात करते हैं, हाई कोर्ट रिपोर्ट मांगती है किससे? डिस्ट्रिक्ट कोर्ट से। किससे? डिस्ट्रिक्ट कोर्ट से या फिर कलेक्टर से। जो भी ये रिपोर्ट पेश करेंगे कलेक्टर या फिर डिस्ट्रिक्ट कोर्ट, जो भी हाई कोर्ट को रिपोर्ट पेश करेंगे वो रिपोर्ट जो है वो ट्रीट की जाएगी एज एविडेंस। क्या की जाएगी? उसको ट्रीट किया जाएगा एज अ एविडेंस।
सब सेक्शन 2 पर चले जाते हैं। अब सब सेक्शन 2 पर, सेक्शन 46 सब सेक्शन 2, सब सेक्शन 2 क्या बात करता है? For the purpose of preparing the report the collector or the जज of the subordinate court, मतलब जो रिपोर्ट हमारे पास, अ, हायर कोर्ट ने जो मांगी है सबऑर्डिनेट कोर्ट या फिर कलेक्टर से, ठीक है, उसको तैयार करने में सबऑर्डिनेट कोर्ट या फिर कलेक्टर उसको तैयार करने में, मतलब उसको बनाने में, आर अब हमारे पास ए द केस में भी, फिर जो भी केस हो, जो भी सूरत हाल हो, shall make such inquiry as deems necessary, तो फिर उसके ऊपर वो क्या करेगा, हमारे पास, अ, अ, रिपोर्ट को, रिपोर्ट को प्रिपेयर करने के लिए, हमारे पास क्या करने के लिए, प्रिपेयर करने के लिए ये इंक्वायरी भी कंडक्ट कर सकते हैं। क्या कर सकते हैं? इंक्वायरी भी कंडक्ट कर सकते हैं जो भी इनको नेसेसरी लगे, ठीक है, इंक्वायरी भी कंडक्ट कर सकते हैं जो भी ज़रूरी हो। And may for the purpose of inquiry exercising any power compelling the attendance of a witness to give evidence, मतलब जो इंक्वायरी इन्होंने करनी है सबऑर्डिनेट कोर्ट ने या फिर कलेक्टर ने, जो इंक्वायरी के लिए अगर इनको कोई भी अगर विटनेस चाहिए, ठीक है, विटनेस चाहिए और विटनेस नहीं आ रहे हों, पेश ना रहे हों, पेश ना हो गवाही देने के लिए इनके सामने, तो फिर ये इनको पावर्स दिए गए हैं कि वो उनको कंपेल करे, उनको मजबूर करे उसको अपीयर होने के लिए और उस अन-, इंक्वायरी को मुकम्मल करने के लिए जो भी हमारे पास उनको <clears throat> करना है वो कर सकते हैं। मतलब उनको इख्तियार दिए गए हैं। कौन से इख्तियार दिए गए हैं? Or produce a document which is conferred on a code by civil, by the code of a civil procedure 1908। मतलब 1900 हमारे पास जो सीपीसी है, सिविल प्रोसीजर कोड है 1908, इसके तहत किसी भी विटनेस को अगर मजबूर किया जाता है, अगर किसी विटनेस की ज़रूरत होती है किसी भी स्टेज पर, ठीक है, कि वो आके गवाही दे या फिर वो कोई डॉक्यूमेंट्स पेश करे, अगर वो गवाही देने के लिए नहीं आता या फिर डॉक्यूमेंट्स पेश करने के लिए नहीं आता तो फिर उसको मजबूर भी कर सकता है। कौन कर सकता है? सबऑर्डिनेट कोर्ट या फिर हमारे पास कलेक्टर, ठीक है। और फिर वो रिपोर्ट बना के ऊपर कोर्ट को भेजेंगे, ठीक है, और वो रिपोर्ट जो है हायर कोर्ट उसको हमारे पास एज अ एविडेंस ट्रीट करेगी। यहाँ तक बात क्लियर है? अगर फिर भी किसी किस्म की कन्फ्यूजन हो आप मुझसे पूछ सकते हैं, ठीक है। डियर फ्रेंड्स, आज हमने डिस्कस किया सेक्शन नंबर 45 और 46। Thank you so much.